हेलो लर्नर्स, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार। GyansthaliClasses के यूट्यूब सेशन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो एक बहुत बड़ा ब्रेकिंग न्यूज़ है आप लोग के लिए, और अब तक आप लोग को पता चल ही गया होगा कि आपके NET RE-EXAM 2024 का answerkey आउट हो गया है। तो जिन लोगों का भी एग्जामिनेशन 21 तारीख, 22 तारीख और 23 तारीख को था, इन तीन डेट्स के लिए answerkey रिलीज कर दिया है एनटीए ने। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आपके लिए। और इस वीडियो में क्योंकि अभी तक आपको ये पता चल ही गया है कि answerkey आउट हो चुका है, तो कैसे चेक करोगे आप answerkey को और कहां पर चेक करोगे, है ना, और इसके साथ साथ Challenge कैसे करना है, इन तीनों ही सवाल का जवाब मिलेगा। अच्छे से हर एक चीज़ डिस्कस करेंगे और बिल्कुल आपको STEP BY STEP दिखाते हुए चलूंगा। सारी चीज़ें हैं मेरे पास यहाँ पर और मैं आपको दिखाऊंगा कि हाँ कैसे आप जाओगे वहाँ पर, कैसे Challenge कर सकते हैं और कैसे आप अपने answerkey को व्यू कर सकते हैं। सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं, तो बने रहिए इस वीडियो में, अच्छे से डिस्कस करते हैं कि कैसे जो है आप अपने एग्जामिनेशन के answerkey को चेक कर सकते हैं। तो देखिए ये ऑफिशियल नोटिस है और इसमें आपको यहाँ पर बता दिया गया कि 21, 22 और 23 तारीख को जो है एग्जामिनेशन जो भी हुआ था उन सभी एग्जामिनेशन का answerkey आउट हो चुका है। आपको विजिट करना होगा ugcnet.nta.ac.in। अपने ब्राउजर में जाके आपको ये टाइप करना होगा ugcnet.nta.ac.in और यहां से आप जो है पहुंचेंगे सीधे UGC NET के वेबसाइट पर। वहां से आपको जो है कैंडिडेट एक्टिविटी पे क्लिक करना होगा और कैंडिडेट एक्टिविटी पे क्लिक करते ही आप पहुंच जाएंगे लॉगिन वाले पेज पे। और आगे हम देखते हैं कि कैसे कैसे आप प्रोसीड करेंगे, है ना। तो यहाँ पर ये दिया हुआ है, यहाँ पर पूरा स्टेप कि आप Challenge कैसे कर सकते हैं। और ये देखिए ये जो है पूरा तरीका है। देखिए एनटीए के वेबसाइट जो है ugcnet.nta.ac.in पे आप जाएंगे। यहाँ से आप अपने application number, date of birth और एक सिक्योरिटी पिन मांगेगा, वो आप डालेंगे। डालने के बाद व्यू आंसर शीट करके एक वहां पर ऑप्शन आएगा और एक Challenge का ऑप्शन आएगा। इन दोनों को आप देखेंगे। सबसे पहले तो आप व्यू आंसर शीट करेंगे और वहां से आप अपने पीडीएफ को डाउनलोड कर लेंगे, जो भी पीडीएफ होगा, है ना। लगभग 93 पेज का ये पीडीएफ होगा आपका और इसको आप डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के बाद आप ओपन करेंगे क्या, इस, अ, Challenge answerkey वाले सेक्शन को। और सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि देखिए आपको इसमें दो डिवाइसेस लगेंगी ये चेक करने के लिए, ये भी है क्योंकि एक डिवाइस पे आप इस वाले जो 93 पेज का पीडीएफ है इसको देखेंगे जिसमें आपने क्या-क्या क्वेश्चन के आंसर मार्क किए हैं वो दिखाएगा, और दूसरे वाले में जो है आपको दिखाएगा कि क्या-क्या ऑफिशियल आंसर कीज हैं। फिर आप क्या करोगे, अगर आपको वो Challenge करना है तो उसके सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स आपको लगेंगे। तो फॉर एग्जांपल आपको लग रहा है कि कोई क्वेश्चन गलत है तो आप कोई भी एक सिंगल पीडीएफ फाइल सेलेक्ट करके और वहां पर अपलोड कर सकते हैं। सबमिट एंड रिव्यू क्लेम्स करेंगे और यहां पर आपको मॉडिफाई करने का भी ऑप्शन आएगा और फाइनल सबमिट का भी ऑप्शन आएगा। इसके साथ साथ आपको पे भी करना होगा, तो पे नाउ के ऑप्शन पे जाके आप पे करेंगे और जैसे ही आप सक्सेसफुल पेमेंट करेंगे इसके बाद जो है आपका जो Challenge है वो वहां पर चला जाएगा एनटीए के पास, और एक्सेप्ट होता है कि नहीं ये जो है वो एनटीए के ऊपर है, है ना।
तो ये बिल्कुल जो है आपका क्लियर है। एक और चीज़ कि देखिए दो सौ रुपये हर क्वेश्चन के लिए आपको पे करने होंगे। तो हर बार मैं कहता हूँ और फिर से कह रहा हूँ कि ये बहुत ही ख़राब नियम है एनटीए की तरफ से। दो सौ रुपये एक बहुत बड़ा अमाउंट होता है एक क्वेश्चन के लिए, और गलती एनटीए की अगर होगी और दो सौ रुपये बच्चा क्यों पे करे भाई, है ना। तो ये कह रहा है कि हर क्वेश्चन जो Challenge किया जा रहा है उसको, उसके लिए आपको दो सौ रुपये की पेमेंट की आवश्यकता होगी और वो आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या यूपीआई के जरिए कर सकते हैं, है ना। और यहाँ पर जो है सबसे इंपॉर्टेंट है देखिए ये वेबसाइट U G C net dot N T A dot A C dot in, इस पर आप जाएंगे। यहाँ पर जाने के बाद जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये वाला आपको वहाँ पर सेक्शन दिखेगा, जिसमें एक तो पब्लिक नोटिस दिखेगा, एक न्यूज़ एंड इवेंट्स दिखेगा और एक कैंडिडेट एक्टिविटी दिखेगा। इसी वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, कैंडिडेट एक्टिविटी पे। और जैसे ही आप कैंडिडेट एक्टिविटी पे क्लिक करेंगे तो आप पहुंच जाएंगे इस वाले पेज पे, जहां पर आपको दिखाएगा जून 2024 लॉगिन, और यहां पर आप जो है लॉगिन करेंगे। जून 2024 लॉगिन पर ही आपको क्लिक करना होगा, है ना। ऐसा नहीं है कि वहां पर अगस्त री एग्जामिनेशन दिखाएगा। जून 2024 लॉगिन पे आप क्लिक करिए और देखिए वहां पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये वाला पेज आपका खुल जाएगा, ये वाला विंडो खुल जाएगा। answerkey Challenge लिखा हुआ होगा, answerkey challenge for examination twenty first, twenty second and twenty third August. तो यहाँ पर आप अपना एप्लीकेशन नंबर डालेंगे, जो भी आपका एप्लीकेशन नंबर होगा। यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होगा, और ये सिक्योरिटी पिन जो है ये यहाँ पर आप डाल देंगे, है ना। और जैसे ही ये यहाँ पर डालेंगे और सबमिट करेंगे तो आप जो है पहुंच जाएंगे कहाँ पर, वो पेज पे जहां से आपको जो ऑप्शन दिखेंगे, एक तो Challenge का और एक व्यू का, है ना। तो एक तो आ जाएगा आपका Challenge वाला ऑप्शन और एक आ जाएगा व्यू वाला ऑप्शन। तो सबसे पहले जो है आप व्यू करेंगे अपने आंसर शीट को और उसको डाउनलोड कर लेंगे, और फिर उसको डाउनलोड करने के बाद Challenge वाले ऑप्शन में जाएंगे और देखेंगे कि ऑफिशियली इनका आंसर क्या है और उससे मैचअप करेंगे। आप देखेंगे कितना आपका सही हो रहा है, कितना गलत हो रहा है। और इसके बाद अगर आपको लग रहा है किसी क्वेश्चन में डाउट, तो वहां पर आप उसको जो है सबमिट करेंगे, क्लेम करेंगे, Challenge करेंगे। दो सौ रुपये का पेमेंट करना होगा और वहां पर आपका जो ये क्लेम है वो सबमिट हो जाएगा, और वो एक्सेप्ट होता है कि नहीं वो एनटीए के ऊपर है। ओके, तो ये था पूरा एक इंपॉर्टेंट डिटेल्ड वीडियो जिसमें हमने डिस्कस किया कि कैसे आप Challenge कर सकते हैं क्वेश्चन को, कैसे आप अपने answerkey को देख सकते हैं और कैसे जो है आप जो है ये मिला सकते हैं कि आपके कितने क्वेश्चंस जो है वो सही हुए हैं, कितने नहीं हुए हैं, किसमें बोनस मिला है, नहीं मिला है। ओके, तो इस वीडियो में यहीं तक। I hope कि आपके सारे ही डाउट्स क्लियर हो गए होंगे answerkey के रिगार्डिंग और कौन-कौन से डेट्स के लिए निकले हैं, ट्वेंटी फर्स्ट, ट्वेंटी सेकेंड और ट्वेंटी थर्ड, याद रखिएगा। तो चलिए मिलता हूं मैं किसी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ एक बार और। इस वीडियो में यहीं तक, बहुत बहुत धन्यवाद।